हलो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना खुद का एक टूल बना सकते हो वो भी चैट जीपीटी की मदद से और उस टूल को आगे सेल भी कर सकते हो अपने खुद की विबसाइट बना के भी महीने के लाख रूपे अन कर सकते हो साथ ही इस टाइप से मल्टिबल टूल बना के भी आप विबसाइट बना सकते हो मल्टिबल टूल बना के भी आप उन्हें सेल कर सकते हो सो multiple method basically आपके पास बन जाते है earning करने के तो अगर आप जानना चाते हो कि shared GPT से इन tool को कैसे बनाया जाता है कैसे अपनी website पे डाला जाता है और कैसे आगे internet के उपर इने बेचा जाता है तो इस video को पूरा end तक देखेगा आपको पूरी detail जांकारी इस video के अंदर मिल जाएगी चलिए शुरुवात करते हैं इस interesting video की अगर आप इस channel पे पहली बार विजिट किये हो चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए साथ ही अगर आप हमारी विडियोज पहले से watch करते हो तो विडियोज को like जरूर करिए सो दोस्तों इस video के description box में आपको एक website का link मिलेगा जिस website पे आप विजिट करोगे तो आपको ये tool यहाँ पे दिखाई देगा basically ये tool की script है code है उस tool का so अगर ये tool आपको यहाँ पे नहीं मलता है तो आप यहाँ पे चर्स भी कर सकते हो या फिर free tool script में भी आप आ सकते हो यहाँ पे आपको ये tool मिल जाएगा simply आपको इसको open करना है यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि इसका क्या मतलब रहता है American Standard Code for Information Interchange so यहाँ पे इस coding की मदद से एक ऐसा tool बनके तयार होगा जिसमें आप एक code डालोगे और वो code binary में convert कर देगा ये tool अब इस tool की आम लोगों को तो कोई जरुरत नहीं रहती है बट कई website के उपर इस tool की बहुत जरुरत रहती है इसलिए वो लोग जो है इस tool को खरीदना प्रिफर करते हैं अपनी website पे लगाने के लिए so यहाँ पे यह coding है simply आपको इसको copy paste करके यहाँ से ले जाना है आप easily इसको copy paste करके यहाँ से ले जा सकते हो अब देखें ले जाएंगे कहाँ पे सबसे पहले अपनी एक website को create करते हैं उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि chat gpt से आप अपनी खुद की script कैसे बनवा सकते हो यह तो देखें मैंने बनवा के यहाँ पे डाल दी इससे जो response निकलेगा वो तो निकलेगा बट अगर आप अपना खुद का creative बनाना चाहते हो तो यही response आपको chat gpt को देना होगा response क्या देना होगा आप देखें write a complete responsive code of American standard to binary converter to lin HTML with javascript in one page so यह करके आपको जो है chat gpt को basically question तूचना है तो chat gpt जो है आपको यह coding पूरी बना के दे देगी write आपके सामने यहाँ पे coding convert हो रही है आप इसको simply यहाँ से copy paste करके ले जा सकते हो यह जो opportunity आपको आज मिल रहे है free of cost हो सकता है आगे ना मिले और यह जो coding है इससे जो tool बनेगा वो इस coding से दिखने में थोड़ा सा अलग बनेगा right दोनों का काम तो एक ही है क्योंकि दोनों tool एक ही है नाम एक ही है दोनों का बट थोड़ा सा interface जो है इनका change होगा तो copyright का कोई भी risk यहाँ पे नहीं है so आपको पता चल गया कि अब tool को कैसे बनाना है या coding को कैसे करवानी है चैट जीपिटी से अब समझते हैं कि website कैसे बनानी है और उसके ओपर tool कैसे डालना है so google पर आपको चर्ज करना है blogger जब आप google पर blogger चर्ज करेंगे यह link आएगा आपके सामने आपको इस पर click करना है यह link open होगा यहाँ पर देखे create your blog के option पर आपको click करना है जब आप इस पर click करोगे तो आपके सारे gmail account आपके सामने आ जाएंगे अब जब कोई भी एक gmail account select कर लोगे तो यह interface आएगा आपके सामने जहाँ पर आपको अपने blog के लिए एक name डालना है सो यहाँ पर मैं अपने blog का name यहाँ पर डाल देता हूँ मैं one tool website बना रहा हूँ सो इसी tool का name यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ उसके बार next पर click करेंगे and next हमें अपने blog के लिए एक URL बना देनी है सो URL मैं यहाँ पर easily बना देता हूँ URL में कोई भी space नहीं होता है यह चीज आपको पता होनी चाहिए सो यहाँ पर मैं save कर दूंगा URL अमारा बन चुका है as key to binary converter tool सो यहाँ पर आपन save कर चुके है blog अमारा create हो चुका है अब आगे का process बहुत ध्यान से समझे है pages पर आना है आपको और यहाँ पर आपको 5 pages definitely बना लेने है price policy about us contact us, disclaimer, term and condition इसके लावा आपको कोई अच्छी सी theme यहाँ से setup कर लेनी है या बार से भी आप theme को export कर सकते हो सो मैं यहाँ पर कोई basic theme ले लेता हूँ decent सी यहाँ पर इस theme को मैं apply करूंगा got it पर click करेंगे and अब कुछ settings में आपको बताता हो उसको complete करियेगा देखे यह title है इसको आप 100 word तक लंबा बना सकते हो सो बनाना चाहो बना सकते हो description आपको पूरा 500 word तक जो fulfill करना है यह चीज miss मत करना blog language जो UK की select है इसको normal English पर select करके save कर दीजेगा नीचे travelled करने पर आपको option मिलेगा comment moderation का इसको never से always पे लाके save कर दीजेगा and नीचे scroll करने पर आपको option मिलेगा meta tag का meta tag को यहा पे enable कर दीजेगा और church description में meta tag डाल दीजेगा पूरे 150 word तक and save कर दीजेगा नीचे इस scroll करने पर आपको मिलेगा crawler and indexing इसमें आपको custom robot text को enable कर देना है custom robot header tag को भी enable कर देना है और अपनी website को google search console में add कर देना है basically अब आप post बनाने के लिए ready हो सो यहाँ पे tool कैसे बनाना है चलिए इसको समझते तो new post पे हम click करेंगे यहाँ पे हमें title डालना है so मैं इस tool का title डालता हूँ यहाँ पे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने title डाल दिया label में यहाँ पे बना देता हूँ tool name से and जो हमारा title है उसी को permalink के अंदर custom permalink में paste करेंगे and नीचे चर्श description में जैसा कि मैंने आपको बोला कि आपको tag लगाने है so यहाँ पे आप 150 वर्ड तक tag लगा सकते हैं पूरा इनका यूज करिएगा अब देखिए यहाँ पे title के नीचे यह जो option है इस पे click करना है hashtag ml view आपको select रखना है अगर आप compose view में code को paste करेंगे तो यह code काम नहीं करेगा यह चीच आपको पता होनी चाहिए आपको code अमेशा HTML view के अंदर ही paste करना है so अब आप चाहे तो chat gpt से यह code ले सकते हैं या फिर website से बनाया हुआ code ले सकते हैं दोनों से ही बहुत ही इंटरस्टिंग टूल बनने वाले मैं आपको लाइफ बताने वाला हुआ so चलिए पहले chat gpt का second time बनाया गया जो है script आपन देखते हैं कि कैसा response आता है so को जह type से यहाँ पे so आपको यहाँ पे enter करना है और इसको convert पे click करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने binary number साथ चुके हैं आप S की number डालोगे हैं यहाँ पे binary number आपके पास आ जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आप कितना बड़ा भी number डाल सकते हो 4-5 अंग तक भी और यह चीज आप देख सकते हैं 4-5 क्या कोई limit ही नहीं है आप देख सकते हैं इतना interesting tool जो है chat GPT नाम के इस AI tool ने बना दिया है देखे कोई भी limit नहीं है इतना लंबा यह जो है यहाँ पे आमें बना के दे रहा है आप देख सकते हैं और यह चीज एकदम free of cost हो रही है पूरी तरह से इसने एक AI ऐसा tool बना दिया है AI tool ही बना दिया है जो इतने बड़े नंबर उसको भी बड़ी easily यहाँ पे convert कर रहा है बहुत ही सांदार system जो है बनके तयार हो चुका है यह coding काफे interesting है इसको रहने देते हैं यहाँ पे publish पे click करेंगे and confirm पे click करेंगे आपका blog बनके ready हो चुका है यह लिए वो भी मैं आपको check करवा देता हूँ तो यहाँ पे देखे आप view के उपर click करेंगे देखे उससे पहले मैं आपको आपकी website बताता हूँ उसके आगे आपको tool यूज करके बताता हूँ और भी interesting तो देखे यह जो name अमने डाला था है sk2binaryconvertertool.blogspot.com यह हमारी website है जैसे ही कोई website पे आएगा यहाँ पे click करेंगा तो यह tool अमार उसके सामने open हो जाएगा देख सकते हैं यहाँ पे आप जो है अपनी value एंटर करेंगे जो भी value आप binary में convert करवाना चाहते हैं बले वो कितनी बड़ी value किये ना हो यह one click के अंदर आपके सामने यहाँ पे binary के अंदर convert करके देदेगा बले आप एक number का डाल रहे हो या फिर आप 10 number या 20 number 25 number डाल रहे हो कोई भरक नहीं पड़ता यह tool आपको just one minute में यह चारी चीजे करके देदेगा आपने एक ऐसा standard tool जो है बना लिया है right और वो भी free of cost अब इस tool को आपको ज़्यादा से ज़्यादा promote करना है अब देखे promote आप कहाँ पे कर सकते हो कैसे कर सकते हो मैं आपको बता दूँ आपको tool के regarding या tool website के regarding अलग-अलग facebook group को join कर लेना है एंड उस group के अंदर दिन में कम से कम तीन बार जो है आपको अपने link को paste करना है जी यहाँ दोस्तो link को share करना है हो सकता है कुछ group से आपको exit मिले बट आप जो एक कुछ group से काफी अच्छा traffic gather कर पाओगे एंड वो traffic आपको grow होने में काफी जादा help करने वाला है क्योंकि एक बार traffic आना start हो गया तो उसके बाद वो traffic रुकेगा नहीं यह चीज आपको पता होनी चाहिए आई ओप की ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आपने भी जस्ट इस वीडियो के 10 मिनट के बाद जो है ये टूल बना लिया होगा अगर ये वीडियो इंफरमेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ज्यादा से जादा लोगों साथ सेयर करिए ताकि हर कोई इस टाइप के टूल बनाना सीख सके सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फुर वाचिंग थ्रेंड